हेलो दोस्तों, जैसे की हम सबको पता है कि क्रिकेट के सबसे बड़े टूर्नामेंट इंडियन प्रीमियल लीग की शुरुआत हो चुकी है बुजरात के नरेंद्रम मोधी स्टेडियम में पिछले साल की चैंपियन बुजरात टाइटिन्स और महेंद सिंग धोनी की अगुवाय वाली चेननाई सुपर किंग्स के बीच आईपियल के 16 सीजन का पहला मुकाबला खेला गया इस मैच में गुजरात ने चेननाई को रोमान चक मुकाबले में हराया लेकिन मैच शुरू होने से पहले गुजरात के कप्तान हार्दिक ने ऐसी हरकत कर दी जिस वजह से वो चेननाई सुपर किंग्स के फैंस की नजरों में चट गए सोशल मीडिया पर हार्दिक की इस हरकत का वीडियो जमकर वाइरल हो रहा है हुआ यू की, IPL 2023 के शुरू होने से पहले ओपनिंग सेरिमनी हुई जिसमें की स्टेज पर IPL की ट्रोफी लाए गई बुजरात के कप्तान हार्दिक पांदिया चैननई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद सिंग धोनी और BCCI के सचेव जैशाह और IPL के अध्याक शारून धूमल एक साथ स्टेज पर खड़े थे इसी बीच हार्दिक पांदिया जब ट्रोफी लेकर आ रहे थे तो उन्होंने महेंद सिंग धोनी के बगल से गुजरते हुए उनसे हाथ नहीं मिलाया बलकि उनके बगल में खड़े हुए अरुन धूमल और जैशाह से हाथ मिलाया हार्दिक पांदिया का महेंद सिंग धोनी को इस तरह से नजरंदाज कर देना फैंस को बिल्कूल गवारा नहीं हो पा रहा है सोशल मीडिया पर उनकी इस हरकत का वीडियो जम कर वायरल हो रहा है ऐसा पहली बार नहीं है कि हार्दिक ने अपने घमन की वजह से भारतिय सीनियर प्लेयर के साथ ऐसी हरकत की हो इस से पहले भी हार्दिक ने विराट कोहली के साथ ऐसी हरकत की है दोस्तों हार्दिक का इस तरह से अपने सीनियर प्लेयर को नजरंदाज करना कितना सही है इस बारे में हमें नीचे दिये गई कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिए